नमस्कार दोस्तों, welcome to C for career. दोस्तों हम रिव्यू करने वाले निफ्टी एंड BANKNIFTY और जानते हैं कि परसों क्या होगा। कल रामनवमी की छुट्टी है, आप सब लोगों को बहुत बहुत बधाई एडवांस में रामनवमी की। और आज क्या हुआ और परसों क्या होगा पूरा सटीक एनालिसिस करने वाले हैं हम लोग, और कुछ स्टॉक्स भी जानेंगे जो अच्छा रिटर्न दे सकते हैं गिरते हुए मार्केट में भी। तो गिरते हुए मार्केट से भी पैसा कमाना एक कला है, एक आर्ट है, ठीक है। अगर ये आर्ट सीखना चाहते हैं तो मेरी पर्सनल ट्रेडिंग क्लास ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई गाइस। पहली बार जुड़ा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। देखो निफ्टी पर बनी है एक ग्रीन कैंडल गाइस, अभी तक क्या बन रही थी रेड रेड, अब बनी है ग्रीन। ग्रीन मतलब बायर्स की एंट्री हुई है, सिंपल सी बात है, ठीक है। अब ऊपर से प्राइस रिजेक्शन हो रहा है, हमें दिख रहा है सेलर्स अभी भी हावी हैं, मार्केट बियरिश हो रखा है क्लियर। आज भी 124 पॉइंट गिरकर बंद हुआ है, बाईस एक सौ सैंतालीस, बाईस दो सौ के नीचे है, बाईस एक सौ पचास के नीचे है। क्रिटिकल जो सपोर्ट था बाईस दो सौ का वो टूट चुका है। नीचे एक जो अंतिम आशा है वो है बाईस हज़ार की गाइस, बाईस हज़ार टूटेगा तो मार्केट फिर और कमज़ोर हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अभी हम वहाँ की बात नहीं कर रहे हैं कि बाईस हज़ार टूटेगा नहीं टूटेगा। अभी यहाँ पर देखो, इसको अगर कल मैंने इसको इन्वर्टेड हैमर मान के चला था, मैंने कहा इसका लो टूट गया कल तो गड़बड़ है, लो टूटा नीचे आ गया, वैसे ही गैप डाउन ओपन हो गया। तीन दिन से गैप डाउन ओपन हो रहा है, ठीक है। अब मार्केट क्यों नहीं बढ़ रहा है गाइस? मार्केट में कोई एक ऐसा ट्रिगर नहीं आ रहा है जो मार्केट को पुश करे, बायर्स को ज़बरदस्त तरीके से अंदर घुसेड़ दे, पहली बात। दूसरा जियोपॉलिटिकल टेंशन, मतलब इसराइल और ईरान में धमकी चल रही है। अब देखो मैं आज आपको न्यूज़ पढ़ाता हूँ, देखो न्यूज़ बहुत ज़रूरी है इस बार। यहाँ देखो इसराइल क्या धमकी दे रहा है, इसराइल सॉरी ईरान क्या धमकी दे रहा है इसराइल को, Israel will face painful responses to slightest retaliation warns Iran. मतलब ईरान ने जो मिसाइल दागी थी मतलब अपने बचाव के पक्ष में, अब वो बोला है अगर इसराइल फिर से कुछ हमारे ऊपर हमला करता है इसके एवज में, अगर इसको रिटेलिएट करता है तो उसको और ज़्यादा खामियाजा भुगतना पड़ेगा। तो ईरान ने वार्निंग दे दी। ईरान ने एक चीज़ और बोली थी वेस्टर्न कंट्रीज़ को गाइस कि मुझे हमें अप्रिशिएट करो आप लोग कि हमने ईरान इसराइल पर इतना बड़ा हमला नहीं किया है, छोटा मोटा सिर्फ डराने के लिए किया है, तो हमारा world western world should appreciate us, ऐसा करके ईरान ने एक यूएस को भेजा भी था, ठीक है। तो मिडिल ईस्ट में क्या चल रही टेंशन, और देखो मार्केट है कंफ्यूज। मार्केट जब कंफ्यूज होगा तो मार्केट ऊपर नहीं जाएगा, मार्केट गिरेगा ही, क्योंकि अमेरिका की बॉन्ड यील्ड और ये इशू चल रहा है, वहाँ पर महंगाई का इशू चल रहा है। जून में जो रेट कट होनी थी वो अब बोले जुलाई सितंबर में होगी, तो वहाँ पर और उनके वहाँ थोड़ा रिजल्ट वगैरह भी थोड़ा ढंग के नहीं आ रहे हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा वहाँ पे गड़बड़ हो रखा है मामला। तो जब इस तरह की सिचुएशन बन रही, क्रूड ऑयल बढ़ रहा है, तो गड़बड़ जब हो रहा होता है ना तो मार्केट को एक मौका चाहिए गिरने का। सीधी बात है यार, देखो बात सौ टके की बात बताता हूँ मैं आपको। मार्केट जब ऊपर पहुंच गया हाई पर बाईस आठ सौ के आसपास बैठा है, तो एक मौका चाहिए गिरने के लिए। पचास बहाने हैं, चाहे तो आप बोलो क्रूड ऑयल बोल दो, चाहे आप वॉर बोल दो, चाहे आप यूएस का इन्फ्लेशन कुछ बोल दो, क्योंकि जब गिरना होता है तब बहाना चाहिए, और जब उठना होगा तो ये सब कुछ बहाने काम नहीं आएंगे, ठीक है। हम ये पहले भी देख चुके हैं, तो अब we are very use to this market now. हम अच्छी तरह समझ चुके हैं कि मार्केट को कोई घंटा फ़र्क नहीं पड़ता, वॉर हो चाहे कुछ हो, वो थोड़े समय के लिए वो दिखाता है, उसके बाद फिर वो रॉकेट बन जाता है, ठीक है। तो अब कितना गिरेगा सबसे बड़ी बात है गाइस। देखो सबसे पहले निफ्टी और BANKNIFTY अगर आप करते हो तो आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस जानना बहुत ज़रूरी है, कौन से मेजर सपोर्ट है कौन से माइनर सपोर्ट है। तो मेजर क्या था, बाईस हज़ार दो सौ, बाईस हज़ार दो सौ टूट गया है गाइस, ठीक है। अब मैंने एक टेलीग्राम पर आज अपडेट किया था कि बाईस हज़ार सतहत्तर एक मेजर सपोर्ट है। तो आपको मैं एक चीज़ दिखाता हूँ, जब मैंने वो कमेंट किया तो उसके बाद हुआ क्या, देखो आप बाईस हज़ार सतहत्तर मेजर सपोर्ट है, ये देखो बाईस हज़ार उन्यासी से। अब देखो मैं आपको अपनी लाइन दिखा दूँ, ऐसे नहीं कि मैं पहले से बोल रहा हूँ। यहाँ पर बाईस हज़ार सतहत्तर पर अठहत्तर पर मेरी लाइन लगी हुई, ये एक एग्जैक्ट सपोर्ट है जहाँ से मार्केट ने लिया। ई एम ए फिफ्टी का सपोर्ट है, ये लाल वाली जो लाइन देख रहे हो ई एम ए फिफ्टी का सपोर्ट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है गाइस। यहाँ से मार्केट ऊपर जाना चाहे या परसों थोड़ा सा रिवर्सल दिखाते कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पर टिका हुआ है गाइस, ठीक है। अब आज एक खास बात देखो, लास्ट मूवमेंट पे क्या हुआ है। देखो लास्ट मूवमेंट पर मार्केट के क्लोजिंग आवर्स पे आप देखोगे तो ज़बरदस्त बड़ी सी ग्रीन कैंडल बनी है, मतलब अचानक फैग एंड बाइंग हुई है, किसी की तो एंट्री हुई है बड़े लेवल पर, ठीक है। इस पर हम नज़र रखेंगे। अब देखो हुआ क्या, पंद्रह मिनट पर समझ लो गैप डाउन ओपनिंग हुई, पंद्रह मिनट की कैंडल ऊपर की ओर इशारा कर रही, बड़ी सी बुलिश कैंडल बनी है, इसका हाई टूट रहा है, उसके बाद मार्केट पूरा साइडवेज हो गया और नीचे आ गया। क्या करोगे आप मार्केट में, ठीक है। यहाँ पर इस पॉइंट पर लो भी नहीं बोलूँगा मैं, टूटा है, और फिर मार्केट यहाँ से लास्ट मोमेंट अगर आपको लग रहा था और नीचे आएगा, यहाँ से फिर ऊपर चला गया। सो मार्केट में कुछ नहीं मिलने वाला, मिलेगा कहाँ, स्टॉक्स में। आज जिस तरीके से स्टॉक्स परफॉर्म कर रहे हैं, कल मैंने जो आपको दिए थे बुलिश स्टॉक्स, उसमें सारे स्टॉक्स भागे हैं गाइस। आज ओ एन जी सी आप पकड़ लेते, ज़बरदस्त इंटरडे में प्रॉफिट हो जाता। मार्क्स एंड फार्मा मैंने लास्ट मोमेंट पे दिया है, वहाँ पर भी ज़बरदस्त मूवमेंट था, दो तीन रुपये का बड़ा प्यारा मूवमेंट मिला है, ब्रेकआउट अभी दिखाऊंगा। एक्साइड बैटरी आउटस्टैंडिंग है, एफ एन ओ में बैन था तो कर नहीं पाए कुछ, बट एक्साइड बैटरी आउटस्टैंडिंग मैं पहले भी दे चुका हूँ, अभी भी दे रहा हूँ, उसकी रेटिंग बढ़ गई है एंड किया और हुंडई के साथ टाई अप है, तो ज़बरदस्त रिटर्न दिया है। तो गाइस मार्केट से दूर रहो, आ जाओ स्टॉक्स पर। ऑयल एंड गैस, मेटल, ये सारे सेक्टर ज़बरदस्त रिटर्न दे रहे हैं, केमिकल इंडस्ट्री के सारे स्टॉक ज़बरदस्त रिटर्न दे रहे हैं, इनको पकड़ लो और दमदार पैसा छाप सकते हो गिरते हुए मार्केट में भी। गाइस पूरा वीडियो अंत तक देखना, सब कुछ बताने वाला हूँ, ठीक है। सो मार्केट से तो कुछ नहीं मिल रहा है मार्केट। अब जरा मैं जरा एक बार ग्लोबल देख लेता हूँ कि यूएस मार्केट क्या चल रहा है। <coughs> सॉरी गाइस, एक्सक्यूज मी, जल्दी से देखते हैं कि यूएस आज, कल तो ओपन अच्छा हुआ था फिर लेकिन क्लोजिंग गड़बड़ हो गई। आज देखते हैं क्या हुआ है। सो वेयर इज दैट, यहाँ पर ओपनिंग अच्छी हो रही है लेकिन क्लोजिंग गड़बड़ हो जा रही है गाइस। डाउ जोन्स अभी पॉजिटिव है, अभी कुछ देर पहले पॉजिटिव था, देखो धीरे धीरे नेगेटिव हो रहा है। माइनस दस पॉइंट एस एन पी है, माइनस सोलह नैस्डैक है। यहाँ पर अगर आप यूरोपियन आओ तो फुल नेगेटिव है, ठीक है। सेंटीमेंट पूरे नेगेटिव है, एशिया पूरा रेड है। So what you will expect from this market, down only, right. तो अभी तो देखना पड़ेगा यूएस मार्केट की closing and then we can decide. अभी डाउ जोन्स थोड़ा पॉजिटिव है, सो यूएस मार्केट पर नज़र रखो, मिक्स लग रहा है मुझे। And let us see our GIFT Nifty how it is indicating.
It is indicating very badly guys, ठीक है। सो मार्केट परसों के लिए भी नीचे की तरफ इशारा कर रहा है। अब कल रात का वीडियो भी आप ज़रूर देखना। तो अब कितना और गिर सकता है गाइस, देखो पहला सपोर्ट तो यहाँ बाईस हज़ार सौ, बाईस हज़ार उन्यासी का ही लगा हुआ है। इसको तोड़ते ही मैं बता देता हूँ आपको, अगर ये फिर से लो टूटता है, आज का लो टूटता है, तो मार्केट आपको बाईस हज़ार का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, बाईस हज़ार टूटेगा तो फिर इक्कीस सात सौ, बता देता हूँ आपको, एक ये लेवल लिख लेना, ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग लेवल है जहाँ से देखो एक तो अल्टीमेट इक्कीस सात सौ है यार, अल्टीमेट जहाँ से पूरा मार्केट यू टर्न हुआ है। देखो बड़े लेवल पर दिखा देता हूँ, मैं जल्दी से मैं अपना एपिक पेन खोल लेता हूँ, आपको एक चीज़ बता देता हूँ, ठीक है, जहाँ से यू टर्न हुआ है, जहाँ से मतलब मार्केट, मार्केट की पूरी दिशा बदल गई थी, ठीक है। तो वो लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है, वहाँ तक मार्केट अगर आए और वहाँ से रिवर्सल ले ले परफेक्ट है, उससे नीचे आता है तो फिर गड़बड़ हो जाएगी गाड़ी, ठीक है। देखते हैं वहाँ तक ना गिरे। बीच में हमें यार ट्रिगर चाहिए गाइस, ठीक है, ट्रिगर नहीं आ रहा है कोई बड़ा, इसलिए बात नहीं बन पा रही गाइस। देखो ये लेवल यहाँ से देख रहा हो आप पूरा, ये जब गिर रहा था यहाँ से पूरा रिवर्स हो गया, दिख रहा है आप लोगों को, फिर पीछे मुड़ के नहीं देखा, ठीक है। एक ये पॉइंट है, यहाँ से भी मार्केट ऊपर गया लेकिन यहाँ से फिर नीचे आया, ठीक है। तो एक ये ट्रिगर पॉइंट है, ठीक है। फिर ये अल्टीमेट नीचे जो मैंने इक्कीस पाँच सौ का अल्टीमेट टारगेट दिया था अपनी रील में वो है, ठीक है। अब समझो ये पॉइंट कौन सा है, इक्कीस आठ सौ छाछठ, इक्कीस आठ सौ पचास मान के चलते हैं, ठीक है। इक्कीस आठ सौ पचास बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है गाइस, है ना। बाईस हज़ार टूटेगा तो इक्कीस आठ सौ पचास, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और उसके बाद अगर इक्कीस आठ सौ पचास टूटता है तो फिर लिख लो आप इक्कीस सात सौ दस। ये जो पॉइंट है गाइस, ये मार्केट को रिवर्स कर सकते हैं, इन पॉइंट पे मार्केट रिवर्सल ले सकता है। लेकिन दिक्कत क्या है, जब तक जियोपॉलिटिकल टेंशन चल रहा है आपका ट्रिगर नहीं आएगा तो मार्केट में कुछ नहीं होने वाला। तो बेटर है मार्केट से दूर रहो, आ जाओ आप स्टॉक्स पे, ठीक है। अब जल्दी से मैं BANKNIFTY और आपको दिखा दूं, उसके बाद we will discuss the stocks. Market को डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। BANKNIFTY में भी लास्ट मोमेंट पे बाइंग आई थी, आपने देखा, दो बड़ी बड़ी कैंडल दिखाता हूँ। यहाँ पर भी सेम बुलिश कैंडल बनी हुई है, ई एम ए फिफ्टी से थोड़ा दूर है गाइस, तो सैंतालीस हज़ार एक सौ इकहत्तर यहाँ पे लगा हुआ है। अगर ये टूटता है तो ये भाई साहब फिर सैंतालीस हज़ार अगर टूटा तो फिर छियालीस हज़ार आठ सौ पचासी, देन छियालीस हज़ार आठ सौ सैंतालीस, छियालीस हज़ार छः सौ निन्यानवे, ये लेवल आप लिख लेना, ये वीडियो आप देख लेना, यहाँ से आप लेवल नोट कर सकते हो, ठीक है। तो नीचे का तो अभी लग रहा है यार, है ऊपर का यही जो कैंडल इसका हाई टूटेगा, देन वी विल सी यार। अभी सारे ई एम ए के नीचे, सो मार्केट फुल बियरिश है गाइस, ठीक है। सो हमें क्या करना है, हमें यहाँ हाथ नहीं लगाना अभी, ठीक है। हमें क्या करना है, देखो H D F C bank को दिखाता हूँ आप लोगों को, पंद्रह सौ के ऊपर क्लोजिंग दी है। अब ये सस्टेन करेगी, बुलिश एनगल्फिंग कैंडल बनाई है गाइस, ठीक है। लेकिन कहाँ है, ई एम ए फाइव के नीचे है, ई एम ए ट्वेंटी एंड फिफ्टी का क्रॉस ओवर हुआ है देखो गाइस यहाँ पे, है ना। तो मीडियम टर्म के लिए H D F C bank अच्छा लग रहा है। तो आप भले ही BANKNIFTY में कुछ ना करो, अगर H D F C bank भाग रहा है तो 1526 का टारगेट रख सकते हो परसों के लिए इसका। अगर ऊपर की तरफ भागता है तो ये अपना ये टारगेट 1526 टच कर सकता है, ठीक है। तो ये इंट्राडे में मूवमेंट दे सकता है। और अगर ये एनगल्फिंग कैंडल फेल होती है, नीचे की तरफ खुलता है, तो फिर बात ही अलग है, 1480 के नीचे और गड़बड़ हो जाएगा इसका मामला, ठीक है। तो 1500 के ऊपर क्लोजिंग हुई है, which is a very good sign. अब देखो आपको करना क्या है गाइस, आपको दो सेक्टर पकड़ने हैं। पहला है निफ्टी ऑयल एंड गैस, तीन sector basically, Nifty oil and gas पकड़ लो आप, निफ्टी मेटल पकड़ो and Nifty chemical, sorry chemical तो उसमें नहीं आता, केमिकल सेक्टर पकड़ो। तो केमिकल सेक्टर के दो स्टॉक्स मैं आपको दे रहा हूँ। पहला है guys Aarti industry. Aarti industry आप तो गिरते हुए मार्केट में मूवमेंट देख रहे हो आप, इसका हाई लगा रहा है आज, ठीक है। 782 का टारगेट रखा हुआ है मैंने इसका। दूसरा है दीपक नाइट्राइट गाइस, ठीक है। और तीसरा है टाटा केमिकल भी आप रख सकते हो, एंड दीपक नाइट्राइट, इसने भी ज़बरदस्त मूवमेंट दिया आज, देखो बड़ी सी बुलिश कैंडल बना रहा है। जो टारगेट थे मेरे वो सारे हिट हो गए आज, 2350 का टारगेट था, हिट हो गया। अब जो बड़ा टारगेट है जहाँ से ये गिरा है गाइस, वो है इसका ये पॉइंट, दिस पॉइंट इज़ 2378 गाइस, ठीक है। तो ऊपर की तरफ भागेगा तो आप इस पर नज़र रख सकते हो ये। और तीसरा है टाटा केमिकल गाइस, ठीक है, क्योंकि केमिकल सेक्टर अभी भाग रहा है, सो ठीक है। तो you can keep an eye on Tata chemical for the target of 1141, क्योंकि इसी के नीचे आ गया, ठीक है। ये तब जब ये भाग रहा है ऊपर, ठीक है। दूसरा अपोलो हॉस्पिटल मैंने दिया है आप लोगों को, इस पर बिल्कुल नज़र रखना, ज़बरदस्त हैमर कैंडल बनी है। एंड क्या हुआ है आज देखो, गिरते हुए मार्केट से पैसा कैसे कमाते हैं। आज ये अंदर ही अंदर बाइंग हुई है इसमें, आप देखो फुल ऑन बासठ सौ का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, बासठ सौ से कंटिन्यूस बाइंग हुई है, डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर गया है गिरते हुए मार्केट में। किसी ने अगर देख लिया हो तो ऐसे तो वो इंटरडे में पैसा छाप लेता। गिरते हुए मार्केट से मैं भी बाय करना जिगरा चाहिए उसके लिए, ठीक है, हर कोई नहीं कर सकता, बट ये मैंने आपको दिखा दिया Apollo hospital, it's looking bullish, hammer बना हुआ है, ऊपर की तरफ खुले कल, यू कैन परसों you can take intraday position for the Apollo hospital also, ठीक है। ओएनजीसी रहेगा रडार पर बिल्कुल। दूसरा स्टॉक है पेट्रोनेट एलएनजी, रडार पे रहेगा। एनएमडीसी रडार पे रहेगा गाइस। एमजीएल महानगर गैस बिल्कुल रडार पे रहेगा। कोल इंडिया रडार पे रहेगा। एक्साइड बैटरी रडार पे रहेगा, लिखते जाओ आप लोग। गुजरात गैस रडार पे रहेगा। एक्साइड इंडस्ट्री छोड़ना नहीं है गाइस, अगर एफ एंड ओ के बैन से हट जाए तो हम इसको देखेंगे फिर, ठीक है। कि अगर ये ऊपर की तरफ बारह बारह परसेंट बढ़ रहा है यार, क्या स्टॉक है गाइस, ठीक है। आदित्य बिरला कैपिटल लिख लो, आदित्य बिरला कैपिटल ऑल्सो इसके ब्रोकरेज ने इसकी वो बढ़ा दी है रेटिंग, तो इसको रख सकते हो 213 के टारगेट के लिए। देखेंगे आज गिर के बंद हुआ है, but keep in your watch list Aditya Birla, ठीक है। Then H A L guys, H A L flying like anything.
ढाई तीन परसेंट आज ऊपर गया यार, ठीक है, सैंतीस सौ के ऊपर क्लोज हुआ है। भागे परसों फिर से पकड़ सकते हो इंट्राडे के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए बड़े प्यार से इसको अपने पोर्टफोलियो में आप रख सकते हो, नो डाउट, ठीक है। H A L, H A L को छोड़ना नहीं है, अगर इसके रिजल्ट अच्छे आ गए तो और फोड़ देगा। पेट्रोल के H P C L, I O C L मैं आपको ऑलरेडी दे चुका हूँ, ट्रेंट मैंने आपको बता दिया। वेदांता अपनी पॉकेट में ज़रूर रखो गाइस, ठीक है। वेदांता का three eighty six point five zero का टारगेट मुझे दिख रहा है सामने, ठीक है। तो अगर ये भागता है तो three eighty six point five zero देगा, ठीक है, वेदांता, ठीक है। अब वेदांता देखो इतनी बड़ी मंथली कैंडल बन रही है, ऑल टाइम हाई 439 है, तो इसको आप लॉन्ग टर्म के लिए भी रख सकते हो। और अगर इंट्राडे मूवमेंट मुझे अगर ये टारगेट मिल जाए मेरा three eighty six point five zero, I will be very happy, ठीक है, वेदांता के लिए। टाटा पावर बिल्कुल मिस मत करना गाइस, टाटा पावर को आपको बिल्कुल अपने बास्केट में बिठा के रखना है। गिर नहीं रहा है इसका मतलब बहुत स्ट्रांग है, मार्केट इतना गिर गया है, ये भाई साहब वहीं टिके हुए हैं, इसका मतलब कि यहाँ पर या तो इंस्टीट्यूशन होल्ड करके रखा हुआ है, गिरने नहीं दे रहा इसको, या ये अब ऊपर जाने की तैयारी में है। सो टाटा पावर पर किसी भी दिन ये ज़बरदस्त स्पाइक मारता है, टाटा पावर को बिल्कुल आप अपनी वॉच लिस्ट में रखोगे, जिस दिन ऊपर की तरफ मूवमेंट मिलेगा आपको छोड़ना नहीं है इंट्राडे में, आप भले ऑप्शन करो लेकिन क्विक मूवमेंट इसमें मिलेगा आपको, ठीक है। तो टाटा पावर भी अपनी नज़र में रखो, ठीक है। गिर नहीं रहा है, कंसोलिडेशन वाली कैंडल बनी हुई है, so no problem at all. N T P C आप होल्ड करके रखो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। So these are the stocks which I wanted to give you guys. And Jio finance long term के लिए है हंड्रेड परसेंट, कोई डाउट नहीं है, ठीक है। सो, इतने सारे स्टॉक दे दिए, अब आपको क्या करना है, आपको खुद अपने चार्ट खोलो और एनालिसिस करो, ठीक है। एंड यूएस मार्केट की क्लोजिंग पर बिल्कुल नज़र रखना है guys, and we have to see what is going on. Closing कहाँ हो रही है गाइस यार, ठीक है ना। इसको पॉजिटिव में अगर क्लोज होता है तभी हम कुछ कर सकते हैं परसों, नहीं तो हमारी तरफ से अगर कोई अच्छा ट्रिगर आएगा देन ओनली। तो मार्केट अभी बियरिश हो रखा है, so don't do good very heavy buying, intraday खेलो और बाकी पोजीशन कोई होल्ड मत रखो। कई लोग कॉल होल्ड करके रख रहे हैं, मेरा दिमाग ख़राब हो गया, कॉल कैसे होल्ड करके रखी हुई भाई गिरते हुए मार्केट में, ठीक है। सो मार्केट बियरिश है, प्लीज़ बी केयरफुल। बाईस हज़ार का लेवल नज़र आ रहा है सामने और बाईस हज़ार टूटा तो फिर और गड़बड़ हो सकती है। तो इस वीक में अगर नहीं हुआ तो नेक्स्ट वीक देखते हैं, अगर कोई ट्रिगर आता है तो मार्केट एक एक्सपायरी के पहले, मंथली एक्सपायरी के पहले कुछ देखते हैं अच्छा मूव दिखाया कि नहीं, ठीक है। बाकी मेरी रील और टेलीग्राम पर जुड़ जाओ, जरूर देखो, और सीखना है तो पर्सनल ट्रेडिंग क्लास की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी, सीख लो, इंटरडे मास्टर क्लास ले लो, 99.99% प्रॉफिट होगा, फीस एक ही स्टॉक में रिकवर हो जाएगी, ठीक है guys. Thank you very much guys, thanks for watching, thanks for supporting. 7000 अपने सब्सक्राइबर हो गए गाइस, हमारी जर्नी 50 से स्टार्ट हुई थी, आज 7000 पे हम बैठे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया गाइस दिल से आप लोगों का, थैंक यू वेरी मच।